रोजाना mandi bhav के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी जरूर दबाएं। सभी किसान, व्यापारी और आड़ती भाइयों को राम राम। भाइयों, आज दिन है शुक्रवार और तारीख है 9 फरवरी 2024। आज सुबह का मौसम साफ रहा। गूगल वेदर रिपोर्ट के अनुसार कल भी मौसम साफ रहने की संभावना है। आज मंडी में फल व सब्जियों की आवक, बिक्री और मंडी का माहौल कैसा रहा, ये पूरी जानकारी आपके साथ साझा करेंगे और अपना अनुभव भी बताएंगे 7 से 8 मिनट की इस वीडियो में। भाइयों, कहने को तो आज करनाल मंडी खुली है, लेकिन मंडी में माल की आवक और ग्राहकी बहुत ही कम देखने को मिली। ज़्यादातर मंडी में बैलेंस माल ही दिखाई दिया। कल शनिवार 10 फरवरी से हरियाणा की सभी मंडियां बंद रहेगी। हड़ताल कब तक चलेगी इसका अभी कोई अनुमान नहीं है। इसके अलावा जैसा भी माहौल रहेगा हर दिन की जानकारी आपके साथ साझा करते रहेंगे। पहले जानते हैं फलों और सब्जियों के बाजार भाव के बारे में, जो कि इस प्रकार से हैं। नारियल पानी 20 पीस 530 रुपये से 550 रुपये कट्टा। किन्नू में ये माल 8 रुपये से 12 रुपये किलो रहा। किन्नू में ये माल 13 रुपये से 15 रुपये किलो रहा और किन्नू में ये माल 18 रुपये से 20 रुपये किलो रहा। अनानास का बाजार भाव 38 रुपये से 40 रुपये किलो रहा। केला 10 से 12 दर्जन 450 रुपये से 550 रुपये क्रेट रहा। सेब का बाजार आज 1050 रुपये से 1150 रुपये डब्बा, जिसमें लगभग 14 से 15 किलो वजन होता है। अमरूद का बाजार भाव 600 रुपये से 750 रुपये रहा। पपीते का बाजार भाव 13 रुपये से 17 रुपये किलो रहा। अनार का बाजार भाव 950 रुपये से 1000 रुपये डब्बा, जिसमें 10 किलो अनार होते हैं। ची-, चीकू का बाजार भाव 350 रुपये से 450 रुपये डब्बा रहा, जिसमें 10 किलो चीकू होते हैं। अगर अंगूर की बात करें, अंगूर का बाजार भाव आज 500 रुपये से 550 रुपये चला। अंगूर काला 800 रुपये से 900 रुपये। स्ट्रॉबेरी का बाजार 250 रुपये से 300 रुपये रहा। सब्जियों के भाव इस प्रकार से रहे हैं। टमाटर का रेट 200 रुपये से 300 रुपये। मटर का बाजार भाव 20 रुपये से 25 रुपये किलो। शिमला मिर्च का बाजार भाव 52 रुपये से 55 रुपये किलो। फूल गोभी का बाजार भाव 8 रुपये से 12 रुपये किलो। बंद गोभी का बाजार भाव 12 रुपये से 14 रुपये किलो। हरी मिर्च का बाजार भाव 28 रुपये से 32 रुपये किलो रहा। धनिया बिका 10 रुपये से 20 रुपये किलो। पालक का बाजार रहा 12 रुपये से 18 रुपये किलो। हरा साग सरसों वाला बिका आज 15 रुपये से 20 रुपये किलो। मेथी का बाजार भाव 35 रुपये से 40 रुपये किलो रहा। बथुए का बाजार भाव 18 रुपये से 22 रुपये किलो रहा। पुदीने का बाजार भाव 60 रुपये से 70 रुपये किलो चला। खीरा पॉली हाउस का बाजार आज 25 रुपये से 30 रुपये किलो रहा। घिया में ये माल बारह रुपये से सोलह रुपये किलो बिका। बैंगन के बाजार भाव की बात करें तो बैंगन का बाजार आज तेईस रुपये से पच्चीस रुपये किलो रहा। मूली का बाजार छः रुपये से दस रुपये किलो चला। सलगम का बाजार भाव आठ रुपये से बारह रुपये किलो रहा। सकरी का बाजार भाव तेरह रुपये से पंद्रह रुपये किलो रहा। गाजर में ये माल छः रुपये से आठ रुपये किलो बिका और गाजर में ये माल नौ रुपये से दस रुपये किलो रहा। हरा प्याज आज पचास रुपये से पचपन रुपये किलो रहा। चकुंदर आज मंडी में पंद्रह रुपये से बीस रुपये किलो तक रही। कुछ माल मंडी में परचून में बिकता है, जिसका कारण उसका कम लागत या फिर ज़्यादा भाव का होना होता है। उनके बाजार भाव इस प्रकार से हैं। अदरक का बाजार भाव एक सौ दस रुपये से एक सौ बीस रुपये किलो रहा। लाल पीली शिमला मिर्च का बाजार भाव दो सौ अस्सी रुपये से तीन सौ रुपये रहा। पीसे का बाजार भाव अस्सी रुपये से सौ रुपये किलो रहा। मशरूम का बाजार भाव नब्बे रुपये से एक सौ दस रुपये किलो रहा। आंवला में यह माल पैंतीस रुपये से चालीस रुपये किलो परचून में बिका। कटहल का बाजार भाव पचास रुपये से साठ रुपये किलो रहा। भिंडी में यह माल सत्तर रुपये से अस्सी रुपये किलो बिका। फ्रांस बीन पैंतालीस रुपये से पचास रुपये किलो बिकी। आज शुक्रवार वाले दिन मंडी में माल की आवक और ग्राहकी नामात्र दिखाई दी। ग्राहकी कम होने से माल का उठाव भी कम रहा। मंडी में ज़्यादातर बैलेंस माल ही दिखाई दिया। सब्जियों का बाजार ज़्यादातर नीचे की तरफ रहा। भाइयों, यह था आज करनाल मंडी में फल सब्जियों का बाजार भाव। इस वीडियो से जुड़ा अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।
सभी किसान, व्यापारी और आड़ती भाइयों को राम राम। भाइयों, फल व सब्जियों के ताज़ा भाव की जानकारी के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके।